वेल्कम तो आल दे एस्पिरेंट आफ लाइबरेरी एन इन्फरमेशन साइंस सभी विद्यारतियों का स्वागत है जो भी लाइबरेरी साइंस से बीलाइस, एमलाइस या सीलाइस कर रहे हैं तो इस वीडियो में स्टुडेंट हम आप सभी को जो आगे का जो लेक्चर है जिसमें हमने थर्ट पार्ट कंप्लीट कर दिया था और यह फोर्थ पार्ट है जिसमें हम आप लोग का कॉंप्टिटिव एक्जाम से रिलेटेड जो कि लाइबरी साइंस में जो भी जॉब से र हमारी जो क्लासे से यह बहुत यूजफूल रहने वाली है क्योंकि हम वेरिस एक्जाम का जो आया हुआ जो कोशन है वही आप लोग के सामने हम डिसकस कर रहे हैं जिससे आपको विराइटी अफ कोशन देखनी को मिलेगा और कहीं से भी एक भी कोशन ऐसा नहीं रहेगा जो कि हम आपको skip कराएंगे तो almost आप लोग का हर तरीके से हम लोग preparation करवाने आले हैं तो अलरडी हमें तीन वीडियो डाल दिया अगर आपने वह आले नहीं देखें तो उपर आई बटन पर क्लिक करके वह वीडियो पहले देख ले और इस वीडियो में हम फर्दर आगे continue करें तो उनके लिए भी असान रहेगा पर हम एक ही रैंग्विज में पढ़ेंगे कि दोनों रैंग्विज में अगर हमने पढ़ना स्टार्ट किया है तो फिर बहुत लेंदी हो जाएगा और ज्यादा कोशन भी कवर नहीं होगा तो इसलिए हिंदी वाले स्टुडेंट साइड व ठीड मोहन रोआ है लाइब्रिरी फांडेशन राजा-राम मोहन रोण ज्सका मीन अटेक्टिव क्या है तो इस में 4 सक्देशन तो इसका चर्शन अबूकर्ण होगा तो सर्चिंप बना नौटं करना इसका में बना सकते हैं question number second है side by side Hindi का भी चल रहा है तो आप लोग video को pause करके अगर चाहे तो note भी बना सकते हैं और चाहे तो लिख भी सकते हैं चाहे तो समझ सकते हैं तो second question है universal availability of publication that is UAP program is related to whom तो यहाँ पे इसका correct option जो है वो है first international federation of library association and institution that is IFLA IFLA जो है एक universal availability और है publication का जो की program है जिस किसे related है IFLA से है फिर इसमें question number third है in which year Indian library association was established Indian library association जो है वो कब established हुआ था तो third का answer जो correct है वो है first, 1933 में question number four है American library association headquarter is situated in which place American library association that is ALA जो है उसका headquarter कहां पे है तो इसका headquarter जो है Houston में question four का correct option first है question four का oh sorry question four का correct option है जो है third, Chicago Chicago में American library association का headquarter है question number five है what is library consortium library consortium होता क्या है तो इसका correct option जो है first, sharing the resource and information from other library through network network मनाया जाता है उसी को library consortium बोलते हैं और उस consortium में क्या होता है information का sharing होता है from one library to another क्यों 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 के पास budget नहीं होता तो इसलिए information sharing के लिए लोग एक library consortium बनाते हैं better services provide करने के लिए यह होता है तो fifth question हो गया आगे है हमारा sixth question जिसमें है who contributed in library movement for library development in Baroda state pre-independence तो इसमें मतलब एक library movement चला था बरोडा में तो उस movement में किसने contribute किया था state pre-dependence से पहले तो इसका जो question number six का जो correct option जो है second महराजा स्याजी राओ जो third है इन्होंने यहां पे contribute किया था question number second है sorry, seventh है national library week is celebrated in India on देखी यह वालो question हमने जो पहले वाले जो वीडियो है उसमें हमने करा दिया था जो first हमारा part था उसी में कराया था तो इसको अच्छे से मैंने explain भी किया था यह क्यों celebrate किया जाता है तो यह जो है इसका correct option जो है third, 14 से 20 नौवंबर को celebrate कर किया जाता है क्योंकि 14 नौवंबर को children's day होता है और जो हमारे former prime minister है सरी थे जोहरलाल नहरू उनके बड़े से ही यह celebrate किया जाता है तो यह है seventh question, eighth question है which register is the record related to book available in the library, कौन सा register है जो कि हमें बताता है record से related, मतलब लाइबरी में कौन कौन सी book एविलेबल है तो eighth का जो correct option जो है, वो है four accession registered यहाँ पे देखिए, एक question एक student पूछा था comment करके कि sir हम ऐसे वाला similar question ही था अब मैं आपके लिए वो question पढ़ देता हूँ कि कौन सा register जो है which is the permanent record of library दिये गए option में से permanent record जो है library का कौन सा है तो वहाँ पे बहुत सारे option थे जिसका correct option जो था वो था catalog तो यहाँ पे अगर permanent record की बात करें तो catalog होगा अगर book available की कौन कौन सी है थर्ड जो part हमने किया था उसमें question का हमने गलत option बोल दिया था हाला कि उस पे tick सही लगा था बट option गलत बोल दिया था question क्या था question number था 97 जिसका question था what do you call the program that are used to find out possible fault and their causes मतलब आप उस program को क्या बोलते है जो कि आपके आपके phone से या फिर आपके system से जो भी fault है उसको निकाल के आपको बताता है या फिर वो ढूनता है तो उसको बोलते हैं boot जिसका part था C boot और हमने बोल दिया था cookies तो please करके उसको थोड़ा correct कर लिजेगा तो question number था 97 आगे चलते हैं question number यहाँ पे 9 है in which year newspaper were included after amendment in library of book act 1954 कौन से year में newspaper जो था वो include किया था amendment के द्वारा delivery of book act के द्वार 1954 में तो इसका जो correct option है 9 का वो है second 1956 आगे चलते हैं question number 10 पे question number 10 है national institute of science communication and information resource that is Nishekear come into existence by merger of which two of the following institution मतला Nishekear जो था वो दो institution को merge करके बना था तो वो दो institution कौन कोन से थे तो correct option जो है वो है 10 का third national institution of science and communication and national Indian national scientific documentation center तो इन दोनों को merge करके निसhekear जो था वो बना था तो आगे चलते हैं question number है 11 tag 260 in mark 21 mark जो tag 260 है mark 21 में वो क्या बताता है तो 11 का जो correct option जो है वो है second the publication information publication information के बारे में बताता है यह आपने अगर 229 का practical किया होगा तो आपको यह वाला question आपको समझ में आएगा क्योंकि वहाँ पर जब computer पर आपने practical किया होगा तो वहाँ पर कुछ number थे उसका publication या ISBI number या कुछ भी मतला ऐसे करके वहाँ पर book number, accession number ऐसे करके number दिये हुए थे तो वो आपको हाँ से समझ में आएगा या फिर आपने practical भी किया होगा तबी भी आपको समझ में आ जाएगा तो चलिए तो question number 11 था और आगे question number 12 है by which entry you will get main information about a book कौन से entry से आपको main information मिलता है book के बारे में question number 12 का correct option second main entry से main entry से ही मिलेगा definitely question number 13 है what bt symbol denote in sears list of subject heading मतलब bt का क्या full form कौन सा है मतलब वो क्या denote करता है तो जो 13 का question का जो correct option जो है third border term broader term जो है वो bt से denote होता है आगे question 14 है what is the standard size of catalog card for entries of book catalog card की standard size क्या होती है जिसमें हम entry करते है book की तो 14 का जो correct option जो है second 12.5 cm से 7.5 cm तक इसको याद रखना ये सारे जो factual question है ना जो की concrete form है ये हमेशा आपको देखने को मिलेंगे और इनको असान रखना बहुत असान भी होता है इतना मुश्किल नहीं होता question 15 है C19 से N87 तक ऐसे करके मतला हम denote करते है colon classification में और हाँ एक question मैंने वीडियो में पूछा था कि colon classification किस ने दिया है तो अभी तक किसी ने भी reply नहीं दिया चले हम भी बता देते है colon classification जो है वो डॉक्टर ऐसा रंगनाथन ने दिया था और DDC दिया था question 16 है which type of notation is used in colon classification scheme colon classification scheme में कौन सा type का notation यूज किया जाता है तो 16 का correct option जो है second mixed notation क्योंको उसमें verbal plane आता है notational plane आता है यह सारी चीज़े आपको देखने को मिलती है फिर according to colon classification in facts formula of old literature p facts denote to which term तो यहां पर बोल रहा है colon classification में जो formula जो करता हो किस से किस टर्म से डिनोट करता है तो 17 का जो correct option जो है third language से देखिए आज के जो question होने वाले है थोड़े high level के है तो इसलिए आपके दिमाग से निकल निकल जाएगा कुछ question तो यह तभी होगा जब आपने अगर थर्ड कौन से होता है ऐसे करके तो इसका भी correct जो option है वो है second पहले second वाला मतलब यह वाला universal decimal classification फिर first वाला divay decimal classification फिर fourth वाला the bibliographic classification scheme और फिर उसके बाद third वाला colon classification scheme तो यह है correct sequence of publication फिर 19 question है according to colon classification to form class number for bibliography of prime minister which ACI is used colon classification के द्वारा अगर class number निकाला जाए bibliography of prime minister का तो कौन से ACI का यूज करते है 19 का जो correct option है वो है third Y7 का in chain procedure subject heading of a document is derived from whom chain procedure में subject heading जो है document का वो किस से derive किया जाता है 20 का जो correct option है और symbolize in the form of body of idea जब idea जो है वो organize किया जाता है और symbolize किया जाता है या फिर तो वो form करता है body of ideas a dash is formed तो क्या बनता है तो इसका correct option जो है 21st का वो है second subject बनता है a subject is formed 20 second question है a class number of a book shows class number of book क्या शो करता है 22nd का correct option जो है वो है second subject of a book subject of a book जो है वो class number show करता है 23rd question है 21st edition of debate decimal classification consists of how many volume debate decimal classification जो है 21st edition का उसमें कितने volume आपको देखने को मिलते हैं तो इसका correct option जो है वो है first four volume देखने को मिलता है देखें वोल्यम के उपर हमने already बना रखा है video separate first volume, second volume and third volume schedule table and standard deviation जो सारी चीए है उसके रिलेटर हमने already video बना दिया तो अगर आपको वो देखना है तो आप जाके देख सकते हैं उसका भी जो video है वो हमारे playlist में मिल जाएगा channel के अगर जाके महाँ पर search करते हैं तो आगे 24th question है in AACR2 main entry of a serial publication published by the commercial publisher will be under जो AACR main entry है serial publication का वो commercial publisher के under में जो publish होता है उसका मतलब क्या होता है कैसे तो इसका जो correct option है 24th का वो है second title के द्वारा जो है वो publish होता है फिर 25th question है what donate C in following formula of book number according to colon classification colon classification कित्त सारी question मनते हैं तो आपको इन पे जाए धिहान देना है जो question आपको बार बार देखने को मिल रहे हैं at least एक ना एक तो question आपकी एक्जाम में देखने को जरूरी मिलते हैं तो 25th का जो correct option जो है वो है second copy number जो C है वो copy number को denote करता है फिर full form of opaque ये भी repeated question है तो full form of opaque जो है इसका correct option जो है 26 का वो है four online public access catalog फिर present ISBN that is international standard book number जो है उसमें कितने डिजट होते हैं तो 27 का correct option जो है वो है third 12 बार डिजट होते हैं इस सब factual question है इसको आपको ऐसे याद रखना पढ़ेगा फिर 28 question है what is now when a catalog is which some entry are in number entries and some are in words कुछ जो entry है वो number entry है और कुछ है जो word है तो उसको हम क्या बोलते हैं 28 का जो correct option है वो है second classified catalog क्योंकि इसमें कुछ number भी होते हैं कुछ word भी होते हैं question 29 है Anglo-American cataloging rule second that is AACR second was published in which year कौन से year में ये publish हुआ था तो 29 का जो correct option है वो है आपका 4 1978 में publish हुआ था question number 30 है what is called when a book is printed against with substantial change or with addition in text क्या बोलते है उस book को जब उसमें कुछ changes किया जाता है उसके कुछ text में edit किया जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं 30 का जो correct option है वो है third edition बोलते हैं ना first edition second edition तो edition में क्या होते है उसमें कुछ-कुछ चीज़े होती है हो change किया जाता है जैसे कुछ year हो गया है तो बार-बार change होता है कुछ data हो गया हो change होता रहता है तो ऐसे उसको addition बोलते है question 31 है in colon classification intra-array phase relation is used for representing relation between which one from the following इन में से कौन सा जो है colon classification intra-array phase relation का use होता है जाकि represent करे उनका relation इन में से कौन सा 31 का correct option है वो है second जो कि one main class one facts two array in isolation on one and the same array ये second जो है ये correct option है तो 31 का correct option जो है second है फिर आगे है 32 question that is which of the following is not a documentary information source कौन सा जो है इसमें से documentary information source का पार्ट नहीं है तो इसका correct option जो है वो है fourth university ये university है ये कोई documentary source का information थोड़ी ना है बाकी साब आपको देखने को मिलेगा जैसे आपको research हो गया conference paper हो गया research report हो गया ये सब आपको देखने को मिलेगा इसमें आपको documentary source में तो third question है who said that reference service is the process of establishing content between reader and his document in a personal way तो यहाँ पर बोल रहा है कि किसने बोला है कि जो reference service होती है वो एक process है जो कि establish करती है contact between reader and his document जो कि document होता है उसके और reader के बीच में तो correct option जो है 33rd का हो है second ऐसा रंगनातन ने बोला है फिर आए 34th question article published in research general आर जो article research general में publish होता है उसको क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं primary source correct option जो है third primary source बोलते हैं उसको 35th question है what type of information source India who whose who new Delhi info publication is आप देखें कितना detailed question पूछा गया है कि जो जो किस टाइब का information source है जो कि new Delhi में publish होता है India who whose who जो की publication है info publication तो इसका जो correct option है 35th का वो है second bibliographic source वो bibliographic source है फिर 36th question है इंडियन नेशनल बिब्लोग्राफी is published by इंडियन नेशनल बिब्लोग्राफी जो है वो किसके द्वारा publish होता है तो correct option जो है वो है first नेशनल लाइब्रेरी कॉलकता नेशनल लाइब्रेरी कॉलकता के द्वारा नेशनल इंडियन नेशनल बिब्लोग्राफी है वो publish होती है question 37 है who is called the father of bibliography bibliography के father किसी कहा जाता है question 37 का correct option जो है second यहाँ पे यहाँ पे conran cendra तो second question sorry 37 का second question तो 38 question है देखें कुछ word ऐसे होते हैं जो यहाँ पे थोड़े अलग से ही दिख रहे हैं कुछ question सारी कुछ question ऐसे हैं जो कि थोड़ा अलगी है तो आपको देखना पड़ेगा क्योंकि mix and match question तो high to level low भी आपको इसमें देखनी को मिल रहा है कुछ mediocre question भी देखने को मिल रहा है तो 38 question है which one is not an example of e-resource इन में से कौन सा option वो है जो कि e-resource नहीं है तो correct option जो है 38 का वो है 4 manuscript manuscript जो है वो e-resource नहीं है बाकि सारे ही e-resource होते है e-resource मतलब जो कि electronically आपको मिल जाएगा फिर है 39 का abstracting periodical or which type of periodical abstracting periodical जो होते है वो किस तरीके के periodical होते है तो वो secondary source periodical होते है second option correct है और last question है इस वीडियो का 40 question जो कि India a reference annual is published by whom India a reference annual जो है वो किसके द्वारा publish किया जाता है तो इसका जो correct option है वो है 4 publication, division, ministry of information and broadcasting इनके द्वारा ये publish किया जाता है तो I hope आपको आज का lecture बहुत informative लगा होगा और कोई भी doubt हो किसी भी question से regarding वो आप लोग comment box में जरूर करें और इसके अलावा और किस तरीके से हम आप लोग का help करें वो भी आप suggestion में जरूर दे comment box के तो आशे करते हैं आपको आज का lecture अच्छा लगा होगा और जो addition हमने कराया था वो वाला आप लोग प्लीज करके लास वीडियो में जो एक question गलत हो गया था 97 वाला वो आप कर लेना तो बाकी मिलते हैं आप सबी से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद